नमस्कार वेब बार्टना में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ पीती हमारे साथ मौझूद है वेब दुनिया के संपादक जयदीप करणी जी बात करेंगे किसान आंदोलन पर जो वर्तमान में एक ज्वलत मुद्दा बन चुका है जदीप जी किसानों का अंदोलन भयाभा रूप लेता दिखाई दे रहा है यहाँ पर एक ये बड़ा प्रिशन है कि राजनितिक पार्टी के तौर पर अगर देखा जाए तो क्या किसान अंदोलन के मुद्दे को राजनितिक पार्टी आप भुना रही है हर तरीके से जहां भारती जंता पार्टी कोशिश कर रही है पर अपनी रोटियां सेखने में लगे है लेकि किसानों की बूल समस्याए है वो बहुत गंबीरे हैं और अलग तरीके की है किसान आजकल इस देश में एक ऐसा शब्द हो गया जिसका इस्तेमाल बड़े-बड़े फिल्मी सितारे तक करते हैं क्योंकि वो कुछ फायदे सरकार के उठाने के लिए खुद को किसान कहलवा लेते हैं किसान है कुंदरसल क्या जिनके घर में बड़ी-बड़ी चमचमाती आलीशान गाड़ियां और जिनकी कोठियां और जिनके बड़े-बड़े कोल्ड स्टोरेज हैं क्या वो किसान हैं वो उनके आगी तीन पीड़ियों के लिए पैसा कमा चुके हैं उनके घरों में गाड़ियों की कतारे देखके आपको समझ में आ जाएका कि यह किस तरह के किसान है क्योंकि उनको टेक्स नहीं भरना पड़ता कर्ज भी वो माफ करवाना चाहते हैं दूसरी तरफ सचमुच वो किसान है जो लगातार केवल खेती करके सबजियां होगा कर फसलें होगा कर अपना जीवन यापन करता है उस किसान की जो सचमुच की समस्या है वो इन आड़तियों बिचोलीयों और ठेकेदार और धन्ना सेट किसानों की वज़े से छुप जाती है तो किसानों का सच्चा प्रजिनिद्रत वो सामने नहीं आता जो जमीनी किसान है वो इन बड़े किसानों द्वारा बर्गलाये जाते हैं बढ़काये जाते हैं और हालाद बेकाब हो जाते हैं अभी उनकी आप मांगों को देखें सबसे पहली मांग तो उनकी करज माफी की है करज माफी का जिन है ये उत्तपदेश से निकला है योगी सरकार ने लुबहाब ने जो चुनावी वादे किये थे उनको पूरा करने के लिए करज माफी की बात कहना है पूरा करज उन्होंने भी माफ नहीं किया लेकिन जब भाव माफी की बात हुई तो लोगों का कहना है कि इसलिए महारास्ट में भी बोड़गा, महारास्ट में और मद्द्रदेश में जो भाजपा की सरकार है, वो क्यों करज माफी नहीं कर सकती है, अगर उत्त्रदेश में कर सकती है, तो पहली बात करज माफी क्या है, करज माफी एक ऐसा सवाल है, जिसको करज अगर आप माफ कर देते हैं तो फिर हमारे करजे माफ क्यों नहीं हो सकते ये सवाल करज को लेकर किसान उठाता और उसका जायल सवाल है दूसरा है तो उनको सही मुल्य नहीं मिल पाता तो वो समर्थन मुल्य के ललाई लड़ रहे हैं अब समर्थन मुल्य की दिक्कत यह है कि सरकार जो समर्थन मुल्य तैय कर देती हैं, कई बार उससे बहुत कम कीमत पर बादार में वस्तुएं मिलने लगती हैं, तो यह बादार की दिक्कत हैं वो इसलिए भी हैं कि हमारे यहां पर किसान को उसकी फसल का सीधा मुनाफ़ा नह रख रखा है उसको समझ में आता है कि मुझे इस भंडारन से अब लाब नहीं होने वाला क्योंकि फसल जादा होगी तो वो अपने भंडारन किये हुए उस अन्नों को भी बाहर निकाल देता है दोनों मिलाकर उस वस्तू का बदार मुल्य बहुत गिर जाता है इस वज़े से किसान को उसकी कीमत मिल पाती उसकी लागत भी निकल पाती तो किसान की असली दिक्कत यह है इसके लिए सरकार को चाहिए कि केवल समर्थन मुल्य ताय कर देने से यह ministry फंब होने वाला नहीं है और उसकी उस हालात को सुधारने की कोशिश की जाने दूसरी तरफ ये जो धन्ना से हो चुके किसान हैं इन किसानों की दादागीरी को इनके वर्चसफों को कम करने की कोशिशे भी सरकार को ही करनी होगी शुक्रिया जैदीब जी तमाम बातचीत के लिए वेब भारता में फिलहाल इतना ही लगातार खबरों और अन्य ताजा तरीन चानकारियों के लिए आप बने रहे हैं वेब दुनिया के साथ लोगिन कीजिए www.webdunia.com नमस्ते